हेलो दोस्तों, नमस्कार, गुड मॉर्निंग सभी माताओं भाई बहनों को मेरा प्यार भरा राम राम, यानी कि Sarita का। कैसे हो आप लोग? आशा है आप लोग बहुत बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। हमारे न्यू blog में आप सभी का स्वागत है। जितने साथी हमारे वीडियोस को देख रहे हैं, ईश्वर से प्रार्थना है सारे साथी स्वस्थ रहें, मस्त रहें, अपने जीवन में यूं ही आगे बढ़ते रहें, तरक्की करते रहें। तो दोस्तों हो गई है एक प्यारी सी सुबह की शुरुआत। आप लोगों को मेरा प्यार भरा सुप्रभात। तो यहाँ पर सुबह का टाइम है और हमारा नहाना धोना भी हो चुका है और हमने चाय रख दिया था, तो चाय पक चुकी है। और इधर बनाने जा रहे हैं हम bharva taroi. और bharva taroi बनाने के लिए हमने जो है मसाले को भूना नहीं था पहले, तो कच्चा ही मसाला डेली वाले सारे निकाल लिए थे, तो इनको पहले पीस लिया है। उसके बाद में जो है यहाँ पर थोड़ा सा तेल डालकर और थोड़ी सी इसमें हमने मेथी डाल दिया है और उसी में ये मसाला पका लिया है। अब इसको जो है भरेंगे तो मसाला हमारा पक चुका है। और कभी-कभी जो है पहले भी भून कर पीस लेते हैं, कभी-कभी जो है पीस कर कच्चा मसाला पीस कर भी जो है भर के बनाते हैं। तो यहाँ पर तेल डाल दिया है, ये जब तक गर्म हो रहा है तो इधर हम तरोई भर लेते हैं। और मसाला हमने नहीं पीसा था, दीदी ने पीस दिया था। काफ़ी दिनों बाद जो है भरकर तरोई बनाई जा रही हैं, क्योंकि काट कर तो बनाते रहते हैं लेकिन जो है भरकर ज़्यादा नहीं बनाते हैं। तो आज जो है काफ़ी दिनों के बाद बनाने जा रहे हैं। तो यहाँ पर जो है इस तरीके से सारी भर लेंगे, उसके बाद में इनको कट करेंगे। और जब छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लेते हैं तो उनको भरने में थोड़ा सा मसाला ज़्यादा, टाइम भी ज़्यादा लगता है और ऐसे जल्दी आसानी से भर भी जाती हैं। और बाद में चाकू से कट कर देंगे। तो यहाँ पर जो है सारी हमारी तरोई भर चुकी हैं और इनको अब जो है कट कर लेते हैं। और आप लोग जो है video में कंटिन्यू बने रहिएगा, बहुत ही प्यारा video है और उम्मीद करती हूँ कि आज का यह video आप लोगों को बहुत ही पसंद आएगा, क्योंकि आप लोगों का फेवरेट है। तो यहाँ पर सबसे पहले सुबह खाना बना लेते हैं, फिर उसके बाद में आप लोग जो है देखते रहिएगा। तो इधर जो है तेल भी हमारा गर्म हो चुका था, तो इस तरीके से बस तरोई डालकर, और बच्चे जो है आ, कुछ लोग तरोई नहीं खाते हैं, कुछ लोग खाते हैं, हम सभी लोग बड़े लोग खाते हैं लेकिन बच्चे जो है नहीं खाते हैं, तो उनके लिए आलू भी डाल दी गई हैं, तो वो आलू खा लेंगे और हम लोग जो है तरोई खाएंगे। तो यहाँ पर काफ़ी देर तक हमने कलहारा था इसको जो है तरोई को, उसके बाद में थोड़ा सा पानी डालकर बंद करके रख दिया है। और बीस मिनट के बाद हमारी सब्ज़ी पककर रेडी हो चुकी है। तो सब्ज़ी हमारी पक चुकी है, इसको एक कटोरे में कर लेते हैं, उसके बाद में बनाते हैं रोटियां।
तो जब तक हमारी सब्जी पकी थी तब तक जो है हमने चावल भी साफ़ करके डाल दिए थे, धुल के भी डाल दिया था। तो उधर जो है चावल पक रहे हैं हमारे, और इधर हमने आटा भी लगा करके रख लिया था। तो रोटियां भी अब सेकने लगे हैं, तो फटाफट से बना लेते हैं roti. उधर तब तक हमारे चावल भी हो जाएंगे। और चावल की हम जो है आप लोगों को video नहीं शेयर नहीं कर पाए हैं, कुछ बहनें हमारी पूछती हैं तो हमने सोचा बता देते हैं आप लोगों को। तो चावल भी बनाए हैं, और कभी कभी नहीं भी बनाते, जब सूखी सब्जी होती तब नहीं बनाते हैं। और आप लोग इतने प्यारे प्यारे कमेंट करते हो तो हमारे प्रिय साथियों को बहुत बहुत दिल से धन्यवाद। तो खाना हमारा बन चुका था और उसके बाद में खाना पीना भी हो चुका था। और इस टाइम जो है एक साथ सुबह का खाना पीना नहीं होता है, क्योंकि एक साथ नहाते नहीं हैं, और जब तक बच्चे हों या बड़े जब तक नहाते नहीं तो खाना भी नहीं खाते हैं। तो जो नहाता जाता है बस वही खाना पीना करता जाता है। तो video कोई नहीं शूट किया था। और यहाँ पर चल रही है हमारे बेल के शरबत की पार्टी। तो दोस्तों आप लोग भी आ जाइए साथ में, आप लोगों के लिए भी हमने शरबत बना रखा है और गर्मियों में आनंद लीजिएगा करके। और यहाँ पर दोपहर का टाइम है, तो कुछ लोग सो रहे हैं, कुछ लोग इधर उधर हैं। तो हमने कहा कि चलो जब सब लोग इकट्ठा होंगे तब जो है पिया जाएगा। लेकिन बच्चे कहने लगे कि नहीं मामी दो, दोपहर का टाइम है, पिया जाए, अच्छा लगेगा, मन कर रहा है कुछ। तो हमने कहा चलो अच्छा बना देते हैं। और फिर जो है जितने लोग उपस्थित थे तो सब लोगों ने पी लिया था, और जो लोग इधर उधर थे सो रहे थे तो उनके लिए फिर हमने फ्रिज में रख दिया था। और फिर उसके बाद में आ चुके हैं इधर चौके की पुताई करने। और दोस्तों आप लोग इतने प्यारे प्यारे कमेंट करते हो, सच में दिल खुश हो जाता है। आप लोग ऐसे ही साथ देते रहना। और अगर आज की यह video आप लोगों को पसंद आ जाए तो एक लाइक ज़रूर कर देना, और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों रिश्तेदारों में शेयर ज़रूर कर दिया करो, और एक प्यारा सा छोटा सा कमेंट भी कर दिया करो। और आप लोगों के रिप्लाई नहीं दे पा रहे उसके लिए माफ़ी चाहती हूँ दोस्तों, क्योंकि आप लोग समझ सकते हैं इस टाइम बिल्कुल टाइम नहीं मिल पा रहा है। तो यहाँ पर पुताई कर लेते हैं और उसके बाद में अपने ये रसोई की deep cleaning कर देंगे। साफ़ सफाई कर दिया है, ऊपर से दीवारों की पुताई नहीं किया है, लेकिन जो है नीचे की गोबर से लिपाई कर देंगे। काफ़ी ज़्यादा लिपाई करने लायक आ चुका है। और इधर की दीवार भी आप लोग देख सकते हैं वो ख़राब हो चुकी है, जो चूने से हमने पुताई किया था, लेकिन अभी जो है फ़िलहाल ज़्यादा नहीं ख़राब हुई है तो ऊपर से नहीं करेंगे, लेकिन नीचे बहुत ज़्यादा लिपाई करने वाला आ चुका है तो नीचे की लिपाई कर देंगे।
तो चूल्हे की पुताई हमने कर दिया था, उसके बाद में बाल्टी लेकर के आ गए, इसको साफ करके दूसरी मिट्टी भिगो देंगे। और जो है अब चलते हैं लिपाई करते हैं। और आप लोग जो है नेचुरल वॉइस का आनंद लीजिए।
मम्मी ये हमसे बुरुश मांग रही खुशी।
हम्म को हाँ बताइए, थोड़ा थोड़ा देखो अब ये रुको, सब रख दो ब्रुश एक खाली। पहले ऐसे चूनस पुताई हुई थी, वही के बाद में यहाँ जब ये दोनों लोग डिजाइन बनावे लगे तब तुम उधर खंबा पुताई कर देना, ठीक है ना? तो तुम दोनों लोग
अरे चाकू लाओ,
अरे भली तुम्हें और मेरी नगरी के घेरो।
हम पेंट करने जा रहे हैं।
ऐसा काटते का है?
आई करता तो तक साफ करी
मेरा भाई
देखे कौन शीशा लेकर ही
नानी ऐसा मत बोलो,
ऐसे ही तो पता।
ऐसे है।
बच्चे मन के सच्चे।
बिल्कुल सही। और चिचियावन करियो तो फिर
ये देखो ना, एक ये देखो बुर्ज धो के ला रही है।
देखिए
अरे इतना न गर्दा उड़ाओ।
ये यही गद्दा गद्दा। अरे पेंट
अरे बच्चे मन के सच्चे।
हाँ चिट्ठी पर है।
मम्मी देखा पीछे पोते देती
मामी शूट करेंगी video है ना मामी?
हम्म सूट
मामी अच्छी अच्छी पेंटिंग।
आज तुम दोनों लोग बनाना बढ़िया
वो ना तुमको पोत दे पोत
हम खुशी है ना खुशी, हम तुम
मस्त कोई डिजाइन। डिजाइन कोई सोचे हो?
हम तो समझ हम नहीं नहीं आवती रहा।
डिजाइन सोच लियो। हाँ तो फिर कहाँ नहीं हो?
हम अब है हम सोच सोच बना दे ना फेलो ना फेलो
काला कलर है।
काला तो कलर नहीं है भाई, सिर्फ यही दो कलर हैं।
ये मामा कहाँ चला रहे हैं?
ये दुकान बस
कितने कितने रुपए?
हम सोची थी ऐसे पेड़ पर ना एक वही माँ वो
है
और video चल रही आगे उधर फोन छू रही है।
पत्ती उत्ती बना।
मम्मी कितने कितने रुपए? उधर फोटी का उधर।
हमका लगा तो ये रसोई में माटी लगाने वाला है, बड़ी खराब कलर हमको नहीं मालूम है, कितने
अच्छा बताओ तो कितने कितने रुपए?
मामी अत्ते है तो है खाली कलर, सिर्फ अत्ते है तो है कलर दुई।
मामा लाए हैं। हैं? हाँ तो दो ही कलर में नहीं हुई पाई, एक फूल रंग दिनो लाल से और
तुझे हाथ देखी वाला ऐसे सब काले पे
चलो पानी
मामी ये देखो पानी पोती रही।
पानी
पीछे ना करो। अब ही रुक जाओ, पता है का है परेशान का है रो।
हमारा कुल्लू मेरा कुल्लू
अब ही पोत डालो कस के।
ये देखो माता का ये माता का है।
ये मोतल का है।
आई देखा गई खड़ी खड़े उड़े रही थी। राइट साइड
हाँ, ये मोटर काला था, पाइप में लगाई जाती है। हाँ,
खुशबू बड़ी मस्त आ रही, खाए मन कर रहा हमारे।
हम्म
खा ले फिर खराब लागत।
खराब नहीं लागत है, चूल्हे वाली नहीं खराब लागत है। मिर्ची नहीं खाते हैं,
और अगला बिल पानी लगा ले।
ई मार खवाते हैं अंश भाई।
मामी जो ने डिजाइन बने एक कप दियो ना नीचे वाली
हाँ शाम तक पोत देवे अब।
खुशी खड़ा खड़ा चले है बोले।
हाँ तुम जो करियो तो खोट डारो।
और देवाल हमारे पातर ना कई दिन हमारे पहले पोती पोती
अब पता पतरा नहीं हम खवा के
अगला सामने
हैं।
ये सब ले रहे हो ये
अब हम हम पोता ना पोतो पोतो
हाँ पोते टाइम आएगा पानी डाल दो थोड़ी नरम हो जाए तब तक परी रहे दो।
हम लोग
पोती ना या बड़ी है बहुत दीदी पास छोटी है।
जूम ज्यादा है मामी, जूम।
ठीक है, पास से दिखाते हैं माँ।
वो दे आओ इमा कुछ घिस जा रही।
हम कुछ नहीं कहें, चुप्पे बैठो। भगीर के घेरो ना हीरो ना ढेरो प्रेमी पलक के मेरो अरे भले चुनो।
तो रसोई की लिपाई हमारी हो चुकी है, रसोई हमारी साफ़ सुथरी हो चुकी है और गोबर था उसको बाहर डाल देंगे। और बच्चे इधर परेशान थे कि मामी जो है हमको कुछ बनाना है, जैसे आप बनाती हो पेंटिंग करना है। तो हमने एक दिन कहा चलो किसी दिन इस दीवार पर, रसोई के जो बाहर वाली दीवार आंगन की साइड वाली है यहाँ पर, तो इस पर जो है कुछ बना देना। तो वही जो जब कुछ नया होता है तो बच्चे हों या बड़े, करने का बहुत मन करता है कि हम भी ऐसा करें। तो यहाँ पर जो है पुताई कर रही हैं और हमने चूना भिगो दिया था लेकिन इनको करना नहीं आ रहा है। और शाम को होने वाली है गोलगप्पे पार्टी, तो उसी की हम तैयारी कर रहे हैं। और इधर जो है ये लोग परेशान थे, हम मना कर रहे थे कि करना नहीं बेटा तुमको आएगा, लेकिन कहा कि नहीं मामी हम कर लेंगे। तो यहाँ पर बता रहे थे क्योंकि लाइनिंग बन जा रही थी, बराबर की पुताई नहीं हो रही थी। तो इसमें जो है जो भी पेंटिंग बनाएंगी तो अच्छी नहीं लगेगी, बिल्कुल लाइनिंग से दिख रही थी। तो हमने कहा ऐसे करो, फिर हमने कहा चलो अच्छा हटो लाओ हम ही कर देते हैं, थोड़ी देर लगेगा, जब सूख जाए तो इसमें जो कुछ भी पेंटिंग करना हो तो बना देना, और अभी सूख जाने दो हम पुताई कर दे, दे यानी कर देते हैं। तो बस इतनी ही पुताई करनी है, उसके बाद में हम शाम के खाने की तैयारियां करेंगे। और शाम को जो है बच्चों का मन है, वैसे आज थोड़ा सा ठंडा मौसम है, सुबह भी हल्का सा बादल बूंदी था, लेकिन रात में बहुत ज़्यादा बूंदी बांदी हुई है। तो यहाँ पर पुताई हमारी हो चुकी थी, अभी सूखा नहीं है। और इधर जो है थोड़ा सा नीचे चूने यानी चूना जो चू गया था तो उसको जो है साफ़ कर देंगे गीले कपड़े से, नहीं तो चिपक जाएगा तो और ख़राब लगेगा। इधर करने जा रहे हैं बस खाने की शाम की तैयारी। तो इसी के साथ video समाप्त करते हैं और उम्मीद करती हूँ कि आज की यह video आप लोगों को बहुत ही पसंद आई होगी। यदि video पसंद आ गई हो तो उसे लाइक ज़रूर कर देना और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों रिश्तेदारों में शेयर भी कर देना और एक प्यारा सा छोटा सा कमेंट करके भी बता देना कि आज का हमारा video कैसा लगा। और आप लोग हमेशा खुश रहिए, हमें दीजिए इजाज़त। नमस्कार दोस्तों।